आज के वीडियो में आप देखेंगे महाराष्ट्रियन स्पेशल गुड़ पोली की रेसिपी, जिसे Tilachi Poli या तिलगुल पोली भी कहा जाता है। ये बहुत ही पॉपुलर महाराष्ट्रियन रेसिपी है और मकरसंक्रांति के समय इसे खासकर बनाया जाता है। तिलगुल पोली को बनाकर हम सात से आठ दिन तक रख सकते हैं, यह ख़राब नहीं होती है। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना ना जाइएगा। तो सबसे पहले तिलगुल पोली के लिए हम इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। Stuffing बनाने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी गुड़, इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है इस तरीके से। एक कटोरी गुड़ लिया है तो इसके हिसाब से बाकी का मेजरमेंट बता रही हूँ। आधा कटोरी लिया है तिल, तिल के साथ ही लिया है आधा कटोरी मूंगफली का पाउडर। जो मूंगफली होती है उसे भून के उसका छिलका उतार के उसे मिक्सर में पीस लेंगे तो इस तरीके से मूंगफली का पाउडर तैयार हो जाता है। साथ ही लिया है आधा कटोरी किसा हुआ खोबरा, जो ड्राई कोकोनट होता है उसको मैंने कद्दूकस कर लिया, तो ये भी आधा कटोरी लिया है। इसके साथ ही लिया है दो चम्मच के करीब बेसन। जितना गुड़ लिया है उसका हाफ हाफ क्वांटिटी ही तिल, खोबरा और मूंगफली का पाउडर लेना है। साथ में लिया है आधा चम्मच के करीब Elaichi Powder और लिया है Jayfal. तो Jayfal को बाद में हम ग्रेट करके डालेंगे। अगर Jayfal नहीं है तो कोई बात नहीं, अगर है तो तिलगुल पोली में इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। तो ये सब चीज़ें हमें Stuffing के लिए लगेंगी। जो हम आटा लगाएंगे, जो कवर बनाएंगे, उसके लिए यहाँ पे लिया है दो कटोरी गेहूं का आटा, साथ में लिया है आधा कटोरी Maida. तो दो कटोरी गेहूं का आटा, उसके हिसाब से प्रपोर्शन रहेगा आधा कटोरी Maida और साथ में थोड़ा सा नमक। तो ये हम लेंगे कवर के लिए। इसके अलावा जो सामग्री हमें लगेगी उसमें लगेगा एक चौथाई कटोरी के करीब घी और तीन से चार चम्मच तेल। तो Stuffing बनाने के लिए सबसे पहले हमें कुछ तैयारी करनी है। तो यहाँ पे एक पैन के अंदर सबसे पहले ड्राई रोस्ट करेंगे तिल को। गैस का फ्लेम शुरू में मीडियम रखना है। थोड़ी सी देर हम इसको रोस्ट करेंगे और जैसे ही पैन थोड़ा गर्म हो जाएगा हम फ्लेम को लो कर देंगे। तो इसे लगातार चलाते हुए थोड़ा भून लेंगे। तिल को अच्छे तरीके से भून लेना है हमें। तो अभी रंग थोड़ा बदल रहा है इसका। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो ही रखना है और लगातार तिल को चलाते रहना है। तो ये अभी तिल का रंग बदल चुका है और तिल अच्छे से भुन गया है। तो इसको मैं अलग एक कटोरी में निकाल लेती हूँ। तिल को अलग रख लेते हैं। इसके बाद उसी पैन में हम डालेंगे खोबरा। इसको भी ड्राई रोस्ट करना है जब तक कि इसका थोड़ा रंग जो है बदल ना जाए। तो लो फ्लेम पे ही लगातार चलाते हुए खोबरे को भून लेना है। गुड़ पोली की Stuffing बनाते वक्त एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो मात्रा, जो प्रपोर्शन हम चीज़ों का ले रहे हैं वो एकदम बराबर लेना है, नहीं तो Stuffing बराबर नहीं बनेगी। तो यहाँ पे खोबरा भुन गया है, इसका रंग चेंज हो गया है। इसको भी एक अलग कटोरी में मैं निकाल लेती हूँ।
तो ये खोबरा हमारा हो गया है। उसके बाद उसी पैन के अंदर डालेंगे दो चम्मच के करीब तेल और डालेंगे दो चम्मच बेसन। तो यहाँ पे बेसन को भी भूनना है तेल के अंदर जब तक कि जो बेसन का रंग है वो बदल ना जाए। तो अभी बिल्कुल लो फ्लेम पे बेसन को भूनना है। तीन से चार मिनट में बेसन भुन जाएगा। ये देखिए इसका रंग बदल गया है। तो बेसन को भी अलग कटोरी में निकाल लेते हैं। अब एक लेंगे हम मिक्सर जार और इसमें डालेंगे ये जो तिल हमने भून लिया था पहले, तिल को डालेंगे। तिल के साथ ही इसमें डालेंगे गुड़। जो एक कटोरी गुड़ हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट के रखा था वो डाल देंगे। इसके साथ ही डालेंगे मूंगफली का पाउडर आधा कटोरी। प्रपोर्शन का ध्यान रखना है हमें। आधा कटोरी हमारा खोबरा जो भुना था अभी, और जो बेसन है वो भी इसमें डाल देंगे। बार इन सभी चीज़ों को चम्मच से हम अच्छे तरीके से मिला लेते हैं और फिर हम इसको ग्राइंड करेंगे ताकि जो ये मिक्सचर है वो आपस में अच्छे तरीके से मिल जाए। तो मैं पहले इसको एक बार मिक्स करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये पहली बार में जब मैंने चर्न किया है तो अभी ये थोड़ा सा खिला खिला है। ये देखिए, तो एक बार इसको हम फिर से हिला लेते हैं, नीचे ऊपर कर लेते हैं ताकि अच्छे तरीके से दोबारा जब पीसे तो पिस जाए। अब ये सेकंड चर्न के बाद आप देखिए, तो ये जो मिक्सचर है इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर भी आ गया है और ये अच्छे तरीके से पिस गया है। तो इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। Stuffing बनाते वक्त अगर हम सभी सामग्री की मात्रा का ध्यान रखेंगे तो जो हमारी गुड़ पोली है वो फटेगी नहीं और एकदम अच्छे से बनेगी। तो यहाँ पे मैंने सभी चीज़ों को एक बोल में निकाल लिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं Elaichi Powder. तो आधा चम्मच के करीब इसमें Elaichi Powder डाल रही हूँ। साथ में जो Jayfal है उसे भी ग्रेट करके इसमें डाल देते हैं। अगर Jayfal नहीं है तो मत डालिएगा, पर अगर है तो ज़रूर डालिएगा, इससे जो इसका स्वाद है वो बहुत अच्छा आता है। और जो गुड़ और तिल होते हैं उसके साथ Elaichi Powder और Jayfal का स्वाद बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा Jayfal ग्रेट करके डाल रही हूँ। सभी चीज़ों को एक बार अच्छे तरीके से मिला लेते हैं। ये Stuffing बनकर तैयार है। इसको आप आराम से फ्रिज में रख सकते हैं। आठ से दस दिन तक ये जो Stuffing है वो ख़राब नहीं होती है। तो जब ज़रूरत हो यूज़ कर सकते हैं। अब हम आटा लगा लेते हैं। तो यहाँ पे लिया है मैंने दो कटोरी गेहूँ का आटा और साथ में लूँगी आधा कटोरी Maida. तो प्रपोर्शन रखा है दो कटोरी गेहूँ का आटा, आधा कटोरी Maida. एकदम थोड़ा सा नमक डालेंगे।
और डालेंगे दो से तीन चम्मच के करीब तेल। अगर Maida स्किप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, पर Maida डालने का फ़ायदा ये है कि रोटी बेलते वक्त Stuffing आसानी से फैल जाएगी अंदर और जो रोटी है वो टूटेगी, फटेगी नहीं। Maida डालने से रोटी बेलना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो अभी यहाँ पर मैं सभी चीज़ों को एक बार हाथ से मिला रही हूँ अच्छे तरीके से और इसके बाद जितना पानी लगता है वो यूज़ करके हमें इसका एक आटा मार लेना है। जो Dough बनेगा, जो आटा बनेगा वो बहुत हार्ड भी नहीं बनाना है, बहुत सॉफ्ट भी नहीं बनाना है। थोड़ा थोड़ा पानी करके ही हमें डालना है और इस आटे को लगाना है। एक साथ ज़्यादा पानी मत डालिएगा। तो धीरे धीरे करके जितना पानी ज़रूरत है वो लेकर इसका आटा मैं मार रही हूँ। तो ये जो Dough बनेगा ये बहुत ना हार्ड बनेगा ना बहुत सॉफ्ट बनेगा, क्योंकि हमने इसमें Maida भी डाला है तो इसका जो कंसिस्टेंसी है, जो टेक्सचर है वो बराबर बन जाएगा। तो अभी आटा मर गया है, इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, एक बार फिर से इसको मार लेंगे। तो ये आटा जो है ये हमारा तैयार हो गया है। इसको अभी मैं एक कटोरे में करके रख देती हूँ, दस मिनट के लिए इसको रेस्ट करने देते हैं। अब यहाँ पे मैंने लिया है चावल का आटा। चावल के आटे का इस्तेमाल हम ये जो रोटी है इसे बेलने के लिए करेंगे। इससे क्या है कि ये जो रोटी है वो फटती नहीं है। तो अगर चावल का आटा नहीं है तो नॉर्मल जो गेहूँ का आटा है वो ले सकते हैं, पर अगर है तो इसे यूज़ करिएगा। तो जो रोटी बनाने में ये जो हमारी Tilachi Poli है ये बनाने में आसानी रहेगी। तो यहाँ पे एक बॉल साइज़ का आटे का गोला मैंने ले लिया है और इस तरीके से हमें इसे फैलाना है, Stuffing के लिए जगह बनानी है। तो धीरे धीरे हम इसे घुमाते हुए फैलाएंगे और थोड़ा बड़े साइज़ का कर लेंगे। जो बीच का इसका हिस्सा है उसे हमें मोटा ही रखना है और कॉर्नर से हम दबाते हुए इसे फैलाएंगे थोड़ा, क्योंकि इसमें Maida डला हुआ है तो जो आटे की इलास्टिसिटी है वो थोड़ी बढ़ जाती है और जब हम इस तरीके से उसे बड़ा करते हैं हाथ से आसानी से तो ये ईजिली हो जाता है। तो अभी इसके अंदर Stuffing डाल लेंगे, दो से तीन चम्मच के करीब Stuffing डाल लेंगे। अगर जो Stuffing है वो बहुत आपको ड्राई लगती है तो उसमें एक से डेढ़ चम्मच के करीब दूध मिला लीजिए और उसे मिक्स कर लीजिए। अभी हम इतना सारा मिक्सचर रखते हैं, सपोज़ हमें ज़्यादा पोली बनानी है एक साथ, तो मिक्सचर जो बाद का है वो ड्राई हो जाता है ना, तो उसके लिए उसमें थोड़ा दूध डाल सकते हैं, जैसे एक से डेढ़ चम्मच, और उसको मिक्स कर लेंगे तो फिर से जो ये Stuffing है उसमें मॉइस्चर आ जाएगा। अब ये देखिए मैंने इस तरीके से जो Stuffing है उसको डाल लिया है और अभी हमें इसे घुमाते हुए Stuffing को हाथ से दबाते हुए अंदर की तरफ करना है और इसका गोला बनाते हुए इसे बंद कर लेना है। ये देखिए जिस तरीके से मैं दिखा रही हूँ या जिस तरीके से हम पराठा भरते हैं, Stuffing वाला पराठा बनाते हैं, Stuffing को बीच में डालते हैं और ऊपर से उसके कॉर्नर्स को सील करते हैं, इसी तरीके से हमें करना है। तो इस तरीके से Stuffing को नीचे दबाते रहिए और गोल गोल घुमाते हुए इसको सील कर दीजिए। ये देखिए अगर पहली बार बना रहे हैं तो हो सकता है थोड़ी परेशानी हो, पर धीरे धीरे ये बन जाएगा। अब इस तरीके से घुमाते हुए हम जो ऊपर का एक्स्ट्रा आटा है उसको हटा देंगे। और इसमें अब हम लेंगे ये जो चावल का आटा है, इसको थोड़ा सा लगा लेंगे इस पर और फिर इसके बाद हम इसे बेलेंगे। तो धीरे धीरे घुमाते हुए हमें इसे बेलना है और पतला बेलना है। जितना पतला आप कर सकते हैं आसानी से उतना कर लीजिए। तो ये मैंने इसे बेल लिया है। अब गैस पे मैंने रखा है एक तवा, इस पे थोड़ा सा घी लगा लेते हैं और इसके ऊपर जो हमारी ये तिल गुल की पोली है वो डाल देते हैं। जब ये नीचे से हल्की सिक जाएगी तो इसे पलट के दोनों साइड हमें घी लगा के सेकना है। ये जो गुड़ पोली है इसको बनाकर सात से आठ दिन के लिए रख सकते हैं या फिर केवल Stuffing है उसे भी बना के आप फ्रिज में रख सकते हैं, जब बनानी हो यूज़ में ले सकते हैं। तो अभी मैंने दोनों तरफ घी लगा दिया है और इसे मीडियम फ्लेम पे हम अच्छे तरीके से सेक लेंगे। संक्रांति के समय तो ये गुड़ पोली ज़रूर बनाई जाती है। अच्छे तरीके से दोनों तरफ घी लगाएंगे। गरम गरम तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, पर ठंडे होने के बाद भी अगर खाएंगे तो भी इसका स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरीके से दोनों तरफ से मैं इसे सेक रही हूँ। मीडियम फ्लेम पे ही धीरे धीरे करके दोनों साइड से इसको हम सेक लेंगे। तो ये जो हमारी गुड़ पोली है वो बन चुकी है। इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो ये एक बन के तैयार है। मैं एक और बनाकर आपको दिखा देती हूँ। अगर सादा आटा जो है वो आपसे नहीं घूम रहा है तो आप उसको पहले ही Stuffing भरने से पहले ही उसमें चावल का आटा या फिर गेहूं का आटा लगा लीजिए और फिर उसको इस तरीके से हाथ से बढ़ा लीजिए और फिर उसमें Stuffing भरिए आसानी से और धीरे-धीरे करके जो Stuffing है उसको अंदर पुश करिए और जो आटा है उसे बाहर की तरफ लाइए और इसके जो ऊपर के एजेस है उसको सील कर दीजिए। ये देखिए जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, धीरे-धीरे आराम से करेंगे तो ये इजीली हो जाएगा। ऊपर का एक्स्ट्रा आटा हटा देंगे और फिर हम इसको आसानी से बेल लेंगे।
ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है, नहीं तो जो ये गुड़ पोली है वो फट सकती है। तो ईज़िली इसको धीरे धीरे हल्के हाथों से बेलना है और इसे घी के साथ खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। इस तरीके से एक और मैं आपको सेक के दिखा रही हूँ। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली रेसिपीज़ की अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाए। तो इस तरीके से हमारी सभी गुड़ पोली हम बना लेंगे। इसको स्टोर करके रख सकते हैं आठ से दस दिन के लिए। आप सभी को मकरसंक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं।